Hello guys, my name is Sonny Romar and welcome to my channel TechHack तो आज की इस वीडियो में आपको शेकामगा की गवर्मेंट का जो लाप्टॉप है तो कि अखलेश यादव जिन जुद्धिया था लाप्टॉप हमें जिनकी गवर्मेंट नहीं है तो इस लाप्टॉप का जो पाइवर्स का पास्वर्ड है यंगी start up password क्या सकते है hardest password कहते है만 ढूलते हैं एक शे स्पनार्फ के तरूड होता है उस password को आप आसाली से कैसे reset कर सकते हैं यह मैं आपको इस वीडियो में यहां जाहँगा चली start करते हैं स्बस्क्राइब की requirement होगे एक अग्को इसको बोलते हैं C.b Brown men qurdee any matter प्राइट विज़न मेरे काफी सारा डेटा है बट तूल कहा है तूल को डाउनलोड कर देते हैं सिंपल है सी मोस दी एनी मेटलाइब इस तूल के खास बात ही है कि ये बाइउस की डेट अन टाइम को असानी से रिसाट कर देता है इसके तूल आप लैपटॉप को रिस्टार करते हैं तो आप बाइउस का पासवर्ड या हार्ड़ पासवर्ड ओटोमेटिक रिसाट हो जाता है और आगे की जो मैं वीटियो बनाऊंगा उसमें मैं आपको बताऊंगा हैं कि HP की लिए लापटॉप से एंडल के जो लैपटॉप है उनने जब हैट को जनरेट होता है याःभ गलत पासवर्ड थ्री तामस डालते हैं वाइस गेसका तो इसमें हैट को जनरेट होता है उस हैट को गीट ते थ्रूआप आप फासवर्ड याई सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आपका लाप्टॉप को असाइन से अलॉक हो जाता है उस वीडियो को में कल बना हुआ हुआ उसे अप्लोड करूँगा कि आप आसानी से गुआर्मों के लैक्ताप की बायूस की पासवर कुट पर और ना ओपन की और उसे पासवर्स कर सकते हैं एक यह दोस की आपकल नहीं पर पार रहे हैं तो आप पहले वाईूस में बूट करें विंडूस के चलाएं जो तो सब्सक्राइब करना अधर्वाइस देमिज कर सकता है यह तूल है डी सीमोस 3 एक्सट टूल गिनार शही है आपको इस टूल को आपको राइख क्लिक करना है और यह सब्सक्राइब करना है यानकी एडमिन पर्मीशन की थूल ही चलेगा इस टूल को मैंने एक्सक्राइब करना है से बता रहा है कि रनिगों 64-bit NT-based Windows, are you on a laptop? take caution यहां की आप लैटपोप युज दरासानी सिर्कॉटनाइस रहा है OS report local time in की operating system का time plus CMOS का time दोनों match करनी चाहिए अगर match नहीं कर रहे है तो simply आप right click connect रहे हैं और administrate departments पे फर्मिशन पोसे रन करा जाएं से थूल का test CMOS read successful हो जाएगा अगर यह हो जाता है तो उसके बाद आपको करना करा है action में जाना है CMOS option में जाना है और आपको by full पे click करना है अगर आप government का laptop यूज कर रहे है तो नहीं टिक करें वाइब फुल पर ठीक है या एट्पी का laptop यूज कर रहे है ठीक और यहाँ जाए execute और यह बटन देख रहे हैं यस तो process are you sure जब आप यहाँ पर yes का button press कर देंगे बड़ा capital में तो आपकी जो BIOS है वो आसानी से reset हो जाएगी और आप देखेंगे आप BIOS के अंदर आसानी से access ले सकते हैं without password के विदावक master password के यहने कि यह master password को यह CMOS का जो time में उसको असानी से reset कर देगा और आप BIOS में entry ले सकते हैं यह बहुत से simple तरीके से तो thank you and keep supporting developers because they deserve it